नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel KNC Kusum NET classes में। तो साथियों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि अगली बार कोई भी वीडियो डालूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आपकी तैयारी और बेहतरीन तरीके से संभव हो सके। साथियों, आज हम लोग बात करने वाले हैं काशी हिंदू विश्वविद्यालय से आए हुए पीएचडी वैकेंसी के बारे में। तो यदि आपने हमारे पुराने वीडियो को देखा होगा तो वहाँ पे हमने आपको बताया था कि किस किस सब्जेक्ट में सीटें हैं और आप कब तक फॉर्म को भर सकते हो। आज हम लोग बात करने वाले हैं उस बुलेटिन के बारे में जो कि बीएचयू ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट पे जारी किया है, जिसमें qualifications, eligibility criteria and number of seats के बारे में विस्तार से बताया है। तो यदि आप सीट के बारे में जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप किए हुए, ताकि आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस नहीं कर पाएँ। अब देखिए, बीएचयू के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे तो यहाँ पर सबसे नीचे में आपको मिलेगा आरईटी इंफॉर्मेशन बुलेटिन मार्च 2020 और उसके एक और नीचे मिलेगा आरईटी इंफॉर्मेशन बुलेटिन 2020। तो आपको सबसे नीचे वाले पे जाना है, आप इस पर क्लिक करेंगे मेन पे तो यहाँ से डाउनलोड हो जाएगा। और उसके नीचे वाला जो हिस्सा है वो बुलेटिन है एग्रीकल्चर एवं वेटनरी साइंस के लिए, पशुपालन एनिमल साइंस जो होता है उसके लिए। तो आइए हम लोग आरईटी वाले पे क्लिक करते हैं, आप क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिएगा, वहाँ पर बात करते हैं। ठीक है, सबसे पहले डेट की बात करें तो 17 फरवरी तक डेट है, यानी आप आसानी से फॉर्म को भरिए, आपके पास पर्याप्त समय है। फॉर्म को ज़रूर भरिएगा, विश्वविद्यालय की रैंकिंग बहुत बेहतरीन है और पढ़ाई भी बहुत अच्छी होती है, तो आपको यहाँ पर जाना चाहिए पढ़ने के लिए। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर जो चूँकि यह केंद्रीय विश्वविद्यालय है इसलिए यहाँ पर रिजर्वेशन जो लागू होगा वह भारत सरकार का रिजर्वेशन लागू होगा, यानी कि जितने भी सीटों की वैकेंसी आएगी उसमें 27% ओबीसी के सीट रिजर्व्ड होंगे, 10% ईडब्ल्यूएस के और 15% एससी के और 7.5% एसटी कैंडिडेट के लिए। इकोनॉमिकली जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है ईडब्ल्यूएस, उनके लिए 10% सीट्स रिजर्व्ड होंगे, उनको अपना सर्टिफिकेट बनवाना होगा। चलिए आगे बात कर लेते हैं। यदि पर्सन विथ डिसेबिलिटी की बात करें, जो विकलांग छात्र हैं, जो पीएच कैंडिडेट हैं, उनके लिए 5% सीट यहाँ पे रिजर्व्ड होंगे, उनको डॉक्यूमेंट दिखाना होगा। आगे बात करते हैं हम लोग relaxation in minimum percentage of marks academic record for schedule caste, schedule tribe, persons with disability and other backward caste.
इसको लेकर के एक छात्र ने हमसे सवाल किया था, यहाँ पर इन्होंने क्लियर किया है, in admission to the PhD program there shall be a relaxation of 5% marks और equivalent grade point average for SC, ST and PC candidate in the minimum marks required in the qualifying examination. 5% Marks की छूट दी जाएगी SC, ST and PC candidate के लिए। And the minimum academic record required for SC, ST, PC and OBC shall be 45 and 47.5 respectively. यानी कि ओबीसी के लिए इन्होंने पे बताया है कि यार मिनिमम 47.50% होना चाहिए आपके मास्टर डिग्री प्रोग्राम में। और जो छात्र पीसी का यानी कि फिजिकली चैलेंज्ड कैटेगरी से जाएंगे तो वह एससी कैटेगरी का फ़ायदा नहीं उठा पाएंगे, कोई भी रिजर्व कैटेगरी का फ़ायदा नहीं उठा पाएंगे। इसीलिए यदि आप विकलांग हैं तो आपको तय करना है कि आप रिजर्व कैटेगरी में एससी, एसटी या ओबीसी में जाओगे या फिर आप फिजिकली चैलेंज्ड वाले ग्रुप से जाएंगे। एम फिल पीएचडी जो यहाँ पे इंटीग्रेटेड प्रोग्राम होता है उसमें भी सेम बातें हैं, ठीक है। एम फिल को लेकर भी चूँकि ऐसे भी एम फिल तो इस साल से स्क्रैप हो जाएगा तो नेक्स्ट ईयर से तो एम फिल शायद ही नहीं ही हो। चलो, consideration of reserved category meritorious candidate as a general candidate, यानी कि जो मेरिटोरियस कैंडिडेट होंगे उनको रिजर्व कैटेगरी से हटाकर उन्हें जनरल कैटेगरी में काउंट करके एडमिशन लिया जाएगा, ठीक है। चलो अब बात कर लेते हैं नंबर ऑफ सीट्स के बारे में। पहले बात करते हैं फैकल्टी ऑफ आर्ट्स के बारे में। सीट्स की संख्या इन्होंने दो हिस्सों में दिया है, पहला आरईटी और दूसरा आरईटी एग्जेम्प्टेड। आरईटी एग्जेम्प्टेड वह होंगे जिनके पास नेट और जेआरएफ है, और आरईटी वह छात्र दे सकते हैं जिनके पास जिन्होंने केवल मास्टर डिग्री हासिल की है या फिर लास्ट के सेमेस्टर में है, वह इस फॉर्म को भर सकते हैं। हालांकि लास्ट सेमेस्टर वाले नहीं भरेंगे, वह एक बार हम लोग कंफर्म हो लेंगे। चलिए सीट की संख्या बात करते हैं। आप देखते चलेंगे मैक्सिमम इंटेक के नीचे लिखा हुआ है आरईटी एंड आरईटी एग्जेम्प्टेड। तो जो नेट जेआरएफ वाले छात्र हैं वो आरईटी ई वाले कॉलम को देखें और जो सिर्फ मास्टर वाले हैं वह आरईटी वाले को देखें। अरबिक की बात करें तो छः सीट है आरईटी में और आरईटी एग्जेम्प्टेड में पाँच सीट है। बंगाली की बात करें तो कोई सीट नहीं है। इंग्लिश की बात करें तो आरईटी एग्जेम्प्टेड में इक्कीस सीटें हैं, ठीक है, इक्कीस, ट्वेंटी वन। एंड फ्रेंच की बात करें तो फ्रेंच में छः है, हिस्ट्री ऑफ आर्ट में तीन है, एंड टूरिज्म मैनेजमेंट में एक है, नेपाली में एक है, तमिल में दो है, रशियन में नहीं है, चाइनीज में नहीं है, कन्नड़ में नहीं है, ठीक है। इसमें और बात कर लेते हैं दूसरे तरफ लिंग्विस्टिक में देखें तो आठ सीट है एग्जेम्प्टेड कैटेगरी में। संस्कृत में देखेंगे तो बीस सीट है एग्जेम्प्टेड में, आरईटी में कोई सीट नहीं है। पाली बुद्धिस्ट स्टडीज़ में बारह सीट है एग्जेम्प्टेड के लिए, उर्दू में आठ एग्जेम्प्टेड के लिए, ancient Indian history and culture में सत्ताईस है एंड आर्कियोलॉजी में सत्ताईस है, एग्जेम्प्टेड के लिए। जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन में चार है एग्जेम्प्टेड के लिए। आईपीआर की बात करें तो सात है एग्जेम्प्टेड के लिए। फिलॉसफी में उन्नीस है एग्जेम्प्टेड के लिए। हिंदी में कोई भी सीट नहीं है, ना ही एग्जेम्प्टेड के लिए ना ही आरईटी के लिए, ठीक है। प्रयोजन मूलक हिंदी में भी कोई सीट नहीं है। And faculty of visual arts की बात करें तो पेंटिंग में चौदह सीट है एग्जेम्प्टेड, अप्लाइड आर्ट्स के लिए तीन सीट है, टेक्सटाइल डिज़ाइन के लिए पाँच सीट है। एजुकेशन के लिए बारह सीट है एग्जेम्प्टेड में और आरईटी के लिए आठ seat. Human rights and duties education में है तीन सीट आरईटी के लिए एंड तीन सीट एग्जेम्प्टेड के लिए। लॉ में सात सीट है आरईटी के लिए, सात एग्जेम्प्टेड के लिए एंड मैनेजमेंट में आरईटी है एग्जेम्प्टेड में पंद्रह सीट, बारह प्लस तीन। इकोनॉमिक्स में बात करें तो सत्रह है आरईटी और छः है एग्जेम्प्टेड। हिस्ट्री की बात करें तो हिस्ट्री में टोटल बत्तीस सीट हैं, आरईटी में कोई सीट नहीं है और एग्जेम्प्टेड में केवल बत्तीस सीट हैं, यानी कि इतिहास के छात्र हैं तब आपके पास नेट एवं जेआरएफ है तभी इस फॉर्म को सबमिट कीजिएगा। पॉलिटिकल साइंस की बात करें तो आरईटी में कोई सीट नहीं है, एग्जेम्प्टेड में चौबीस है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय चेयर में बात करें तो वहाँ पर दो सीट है एग्जेम्प्टेड में। साइकोलॉजी की बात करें तो बारह सीट है एग्जेम्प्टेड में। पर्सनल मैनेजमेंट में कोई सीट नहीं है, सोशल वर्क में भी नहीं है, सबाल्टर्न में दो सीट है, वुमेन स्टडीज़ में एक है, नेपाल स्टडीज़ में एक है। सोशियोलॉजी में तीस सीट है जो कि एग्जेम्प्टेड कैटेगरी के लिए है। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में तीन है एग्जेम्प्टेड के लिए और पीस रिसर्च में तीन है। कॉमर्स की बात करें तो दस है आरईटी के लिए जो टेस्ट देंगे और बीस है एग्जेम्प्टेड के लिए। बाकी आप देख सकते हो म्यू, म्यूजिकोलॉजी में वोकल में है, डांस में है एंड डांस भारतनाट्यम वगैरह में एग्जेम्प्टेड के लिए। यहाँ पर है संस्कृत विद्या धर्म बिजना में, इसमें है शुक्ल यजुर्वेद, कृष्ण यजुर्वेद, सामवेद, इन तमाम सभी में सीटें हैं, आप इसको रोक करके पाउच करके देख सकते हो। फैकल्टी ऑफ साइंस में देखो फिजिक्स में है सत्तर सीट आरईटी के लिए, एग्जेम्प्टेड के लिए तीस है। केमिस्ट्री में बीस आरईटी, एक सौ बीस एग्जेम्प्टेड। जियोलॉजी में सत्रह प्लस चार है, जूलॉजी में पंद्रह है एंड बोटनी में चौबीस है, कंप्यूटर साइंस में सोलह है, मैथमेटिक्स में पाँच है। उसके बाद इधर बात कर ले तो ज्योग्राफी में थर्टी वन सीट है एग्जेम्प्टेड के लिए एंड बायोटेक्नोलॉजी में सत्रह है, मोलेकुलर एंड ह्यूमन जेनेटिक्स में चार है, इन्वायरमेंटल साइंस में दो है, अप्लाइड में दो है, ह्यूमन एंड क्लिनिकल जेनेटिक्स में भी कोई सीट नहीं है, ठीक है। Institute of medical sciences faculty of Ayurveda की बात करें तो इसमें आप सीटों को देख सकते हो यहाँ पर रोक करके एक एक करके। फैकल्टी ऑफ मेडिसिन में आप देख सकते हैं, यदि आप मेडिसिन के छात्र हैं तो आप मेडिसिन में देख सकते हैं, तमाम तरह के सब्जेक्ट हैं, एक एक करके रोक कर आप देख सकते हो खुद का। इंटीग्रेटेड एमफिल पीएचडी की बात करें तो ईएसडी में होता है इंटीग्रेटेड एमफिल पीएचडी प्रोग्राम, इसमें दस सीट है मैक्सिमम इनटेक, ठीक है। चलो एमफिल की बात कर लेते हैं तो सोशल साइंस में सबाल्टर्न स्टडीज़ की बात करें तो इसमें बीस सीट है एमफिल के लिए, ठीक है।
चलो, सिर्फ एक ही सब्जेक्ट में एम फिल के लिए है, बाकी तो ऊपर के हिस्से में पीएचडी के लिए ही निकला हुआ था। चलो और कुछ इसमें बात करें तो देख लेते हैं, कुछ रूल्स रेगुलेशंस की बात की जाए। आ, कहता है the Distance Education Council of India, Indira Gandhi National Open University, Association of Indian Universities is the only authority to recognise the degree certificates of distance education. यानी कि यदि आप डिस्टेंस से पढ़ाई किए हैं तो इग्नू से किए हैं तो वैलिड है, और अन्यथा आपका university association of Indian university से आ, इसमें होना चाहिए, ठीक है। चलो एंड uh, और कुछ इन्फॉर्मेशन है तो उसे देख लिया जाए। Candidates appearing at the RET or MPhil entrance test shall be subject to rules, regulations and ordinance relating to university examination. ये सारी बातें तो ठीक है। डीआरसी और ये सारा आपका एडमिशन फाइनल करेगी, ये तो सभी जगह होते हैं, ठीक है। A candidates who fulfil one of the following requirements may be considered to be direct admission to the PhD integrated MPhil program without appearing in the RET. ठीक है, यदि आपके पास है तो डायरेक्ट एडमिशन भी पाएंगे यहाँ से, यदि आप इस कैटेगरी में हो। जैसे a candidate who is qualified in national level test such as national eligibility test, NET without fellowship and uh, uh, GPAT जो होता है graduate aptitude test for engineering and state level eligibility test accredited by UGC, ये है यदि आपके पास, या फिर नेशनल डॉक्टरल फेलोशिप कहीं से मिला आपको, सीएसआईआर नेट है या फिर कोई और नेशनल फेलोशिप है, उसको भी यहाँ पे डायरेक्ट एडमिशन दिया जाएगा। एंड uh, यदि आप वहाँ के छात्र हैं, दो साल से ज़्यादा आपने रिसर्च की है, तब उसको भी उसी में ही काउंट किया जाएगा। चलिए इस बात को ध्यान रखिएगा। तो जो छात्र हैं जिनके पास नेट जा रहे हैं वो बिंदास रहें, इंटरव्यू वगैरह की तैयारी करें बेहतरीन तरीके से और एक अच्छा सा प्रपोजल बनाएं। चलो structure of research entrance test RET की बात करें तो टेस्ट क्या होगा? टेस्ट ऑब्वियस सी बात है दो पेपर होगा। पहले पेपर में क्या होगा? Test A will be based on subject knowledge, assessment of logical and analytical capability and research methodology, and test B will cover research proposal and personal interview to test aptitude for a research. Test A में वही सवाल पूछे जाएंगे, सौ एमसीक्यू रहेंगे, एंड टेस्ट बी में कवर रिसर्च प्रपोजल की बात की जा रही है। कहा जा रहा है candidates approximately four times of the seats based on merit, यानी कि एक सीट के लिए चार कैंडिडेट को बुलाया जाएगा। तो आप सोच लो आपके सब्जेक्ट में जितना सीट है उससे चार गुना कर लो, उतने सब स्टूडेंट्स को बुलाए जाएंगे। The test B will be conduct, कह रहा है कि all eligible RET exempted category candidates shall also take test B of the selection, यानी कि जो एग्जेम्प्टेड हैं उन्हें भी रिसर्च प्रपोजल और पर्सनल इंटरव्यू फेस करना पड़ेगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि नेट का डिग्री ले गया और सीधा एडमिशन हो गया, ऐसी कोई बात नहीं है। चलो, टेस्ट भी जो होगा वह कंडक्टेड किया जाएगा कहाँ पे, वहीं उसके डिपार्टमेंट में, जिस डिपार्टमेंट से आप हैं उस डिपार्टमेंट में कंडक्ट किया जाएगा। उसमें क्या होगा कि वह टोटल 50 मार्क्स का होगा, ठीक है। कहा जा रहा है test B will be conducted in the concerned department school centers by a board to be appointed for the purpose and will carry a total of 50 marks uh, for its two components, like कि रिसर्च प्रपोजल के लिए 25 मार्क्स एंड पर्सनल इंटरव्यूज आपके 25 मार्क्स, यानी कि 25 प्रपोजल पे और 25 आपके इंटरव्यू के मार्क पे मिलेगा। देख लो, आसान है, आप एक बढ़िया सा प्रपोजल तैयार कीजिए और कोई दिक्कत होता है प्रपोजल तैयार करने में तो आप टेक्स्ट ज़रूर कीजिए, कमेंट बॉक्स में बताइएगा, कोशिश करूँगा कि आपकी मदद कर सकूँ। और कहा जा रहा है the research proposal need not to be related to work that a candidate may actually carry out if registered for PhD, यानी कि जो जिस पे पहले से पीएचडी रजिस्टर्ड हो चुका है उस टॉपिक को लेकर के मत जाइएगा। ऐसे इसका मूल्यांकन करना टफ होता है, आप कैसे पता कर पाओगे कि इस पर पीएचडी कहीं पे हो रहा है या नहीं। तो आप कोशिश कीजिएगा कि वैसे टॉपिक को लेकर के नहीं जाएं। आगे बात करते हैं हम लोग, the minimum qualifying marks for R E T is two twenty five marks and R E T exempt category is seventy five marks for admission in PhD. यानी कि ऐसा है कि आर ई टी जो एग्जेम्प्टेड होंगे उनको पचहत्तर मार्क्स मिनिमम लाना ही होगा, तो पचास मार्क्स तो आपका यहाँ से हो गया, तो सिर्फ ही तो पचास मार्क्स हो, चलो ठीक है, समझ गया। तो इसमें बस इतना ही मेरे ख्याल से। और एमफिल के लिए भी टेस्ट बिल्कुल वैसा ही होगा जैसा कि इसमें होगा। फ़ी की बात कर लेते हैं तो फ़ी में आप देखोगे S C S T and P W D category के छात्रों के लिए चार सौ रुपये हैं और अदर्स कैंडिडेट के लिए आठ सौ रुपये हैं, ठीक। कहता है the application form one submitted with application processing entrance test fee at concessional rate meant for S C S T candidate shall be considered under S C S T category. So इस बात को ध्यान रखिएगा। मोड ऑफ पेमेंट जो होगा ऑनलाइन होगा, क्रेडिट कार्ड से कीजिए या डेबिट कार्ड से, जैसे आपका दिल करता है वैसे कर दीजिए। The application form for R E T exempted 2020 is available on the B H U entrance test portal. अच्छा, फॉर्म जो आप कहाँ से भरोगे, W W W dot B H U online dot in पे, यहाँ पर जाकर आप फॉर्म को भर सकते हैं। पहले आप रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा, उसके बाद आइडेंटिफिकेशन डिटेल्स वगैरह, अपना Aadhaar card, passport, voter ID या फिर जो बैंक पासबुक वगैरह है वो सारा चीज़, गवर्नमेंट आईडी, एडमिट कार्ड वगैरह, ये सारा चीज़ आप डाल दीजिएगा। एंड उसके बाद online application form entry and course selection select कर लीजिएगा, फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर डाल दीजिएगा। एंड फिर उसके बाद टेस्ट फी जो है वो करके कंफर्म करके पेमेंट कर दीजिएगा, ठीक है। Payment of entrance test fee in cash through challan in any branch of the HDFC। जो ऑफलाइन करना चाहते हैं वो यहाँ से भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जो चालान के माध्यम से करना चाहते हैं, कैश के माध्यम से, ठीक है। चलो, तो इसमें और कुछ ज़्यादा दिया नहीं है तो, और print out of application form और फॉर द रिकॉर्ड, तो इसको तो आपको रखना ही है ताकि आगे आपको दिखाना हो। टेस्ट की बात कर लेते हैं तो देखिए कई सारे, चूँकि BHU सेंट्रल यूनिवर्सिटी है तो बहुत सारे छात्र बाहर से भी हैं, तो वह कैसे देने जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर टेस्ट के लिए इन्होंने व्यवस्था किया है कि अंडमान निकोबार में भी टेस्ट सेंटर है, आंध्र प्रदेश में इतने सारे टेस्ट सेंटर्स हैं, अरुणाचल में है, असम में है, बिहार में इतने सारे ज़िलों में इन्होंने सेंटर बना रखा है, चंडीगढ़ में बना रखा है, छत्तीसगढ़ में है, एंड, uh, न्यू दिल्ली में है, uh, गोवा में है, गुजरात, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, कर्नाटक, झारखंड, केरल, लक्षद्वीप, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र। आप जिस ज़िला के हैं, जिस राज्य के हैं, उस राज्य में बहुत पर्याप्त सेंटर हैं, तो आप टेंशन मत लो। यहाँ से आप सेंटर वगैरह देख लेना, अपने मन से सेलेक्ट कर लेना, ऐसा नहीं कि आपको BHU जाने की ज़रूरत पड़ेगी। And test A will be held in the one sitting in the aforementioned test centre, यानी जहाँ टेस्ट, सेंटर ऑप्ट करेंगे वहाँ टेस्ट होगा, और टेस्ट बी जो इंटरव्यू और रिसर्च प्रपोजल का मामला है वह तो आपके, डिपार्टमेंट में होगा, BHU के डिपार्टमेंट में VARANASI में, ठीक है। तो पहले आप टेस्ट दीजिए, उसके बाद फिर देखा जाएगा, उसके बाद फिर आगे का काम आप कीजिएगा, रिजल्ट हो जाए तो। तो चलिए साथियों, डेट की बात तो मैंने आपको बता दिया है। अवेलेबिलिटी ऑफ RET यानी कि 1 फरवरी से फॉर्म भरा रहा है और लास्ट डेट है 22 फरवरी तक आप फॉर्म को भर सकते हो। Online availability of admit card, तो एडमिट कार्ड आपका आ जाएगा 12 मार्च को, और जो आपका टेस्ट होगा वह 19 मार्च को होने वाला है। तो 19 मार्च को टेस्ट होगा, कुछ दिन में रिजल्ट आ जाएगा एक आध सप्ताह में, यानी कि मान कर चलो कि अप्रैल में आपका इंटरव्यू होगा, ठीक है। चलिए, तो इस वीडियो में इतना ही साथियों। इसके अलावा भी कोई सवाल हो, कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझसे पूछिएगा ज़रूर। Thank you very much to watch this video.